कैश ट्रांजैक्शंस की लिमिट क्या है Income Tax लॉ के हिसाब से? जैसे कि आप घर में कितना Cash रख सकते हो या प्रॉपर्टी में कितना Cash का लेन देन कर सकते हो, या इन जनरल अगर आप बिजनेस करते हो तो कितना Cash ले दे सकते हो अपने बिजनेस के अंदर, या अगर आपको शादी में कोई खर्चा करना है Cash में तो कितना Cash में खर्चा कर सकते हो, या किसी को गिफ्ट देना है Cash में तो कितना कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों बात करूंगा कि Cash में अगर आप किसी को दान्य पुण्य का काम कर रहे हैं, इसका मतलब डोनेशन दे रहे हैं, तो कितना आप डोनेशन दे सकते हो Cash में, या किसी को लोन की रीपेमेंट कर रहे हो Cash में, उसका चुकाया आप पे कर रहे हो तो कितना Cash आप दे सकते हो। और इसके अलावा बैंक में आप Cash को डिपॉजिट करने की और विड्रॉल करने की क्या लिमिट है Income Tax में। गाइस इन सारे सवालों का जवाब देने जा रहा हूं इस वीडियो में, तो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो मैं आशा करूंगा कि वीडियो आप पूरा देखें, वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को जल्दी से शेयर कर दें, क्योंकि ये वीडियो के अंदर डिटेल में पूरा बताऊंगा कि कैश ट्रांजैक्शंस की क्या लिमिट है Income Tax लॉ के हिसाब से। नमस्कार, मैं दीपक बैसला आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel पे। गाइस चैनल पे नए हो तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले और आप उसे मिस ना करें। तो गाइस सबसे पहले मैं बात करूंगा जो कि सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि सर हम घर में कितना Cash रख सकते हैं। तो गाइस Income Tax लॉ में यहां पे कोई भी लिमिट डिफाइन नहीं है। इसका मतलब आप जितना मर्जी चाहे अपने घर में Cash रख सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहां आती है? प्रॉब्लम तब आती है जब आपके पास कोई नोटिस आ जाता है या कोई Income Tax की रेड हो जाती है, क्योंकि वहां पे आपको बताना पड़ता है कि आपके पास ये Cash आया कहां से। इसका मतलब यहां पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि उस Cash का सोर्स क्या है, और ऑब्वियसली वो जो सोर्स आपके पास होना चाहिए वो बिल्कुल जेन्युइन सोर्स से होना चाहिए, वो कोई इलीगल सोर्स से आपके पास पैसा नहीं आना चाहिए। अब सेकंड यहां पे बात करता हूं कि आप प्रॉपर्टी में कितना Cash ले सकते हैं। तो Income Tax लॉ के हिसाब से आप बीस हजार के बराबर या उससे ज्यादा का Cash का लेन देन ना करें प्रॉपर्टी के सेल परचेज में। आप कोई घर खरीद रहे हैं या कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो लिमिट यहां पे जो दे रखी है वो बीस हजार से कम की है। इसका मतलब उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे तक का ही आप Cash ले दे सकते हैं प्रॉपर्टी खरीदते हुए बेचते वक्त। साथ ही बात करूंगा कि शादी में आप कितना Cash का खर्चा कर सकते हैं। So guys income tax law के हिसाब से यहां पे बताया गया है कि किसी भी ओकेजन या इवेंट को लेकर आप मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का ही Cash में खर्चा कर सकते हो। इसका मतलब अगर आपकी शादी हो रही है तो उस केस के अंदर मान लेते जैसे आपने डेकोरेशन का ठेका किसी को दे दिया, या आपने फार्म हाउस बुक करा दिया, या आपने ज्वेलरी के लिए आपने पेमेंट करनी है, गाड़ी बुक करानी है, या आपका जो है कैटरिंग की जो पेमेंट करनी है, तो मैक्सिमम यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे दो लाख रुपए तक की एक इवेंट या एक पर्सन को लेके लिमिट यहाँ पे दी गई है। अब जो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि कैश में अगर गिफ्ट देना है तो कितना दे सकते हो। गाइस यहाँ पे दो पॉइंट है। एक तो है कि आप जो गिफ्ट ले रहे हैं वो रिलेटिव से ले रहे हैं या नॉन रिलेटिव से ले रहे हैं। रिलेटिव की जो डेफिनेशन है उसमें ये लोग सारे कवर होते हैं Income Tax लॉ के हिसाब से। बेसिकली इसमें देखा जाए तो सारे आपके वो लोग हैं जो आपके ब्लड रिलेशन में आते हैं। दूसरा आपके आते हैं नॉन रिलेटिव, जैसे कि आपके फ्रेंड्स वगैरह हो गए या कोई जानकार हो गए, तो वो इसकी डेफिनेशन में आते हैं। तो Income Tax लॉ कहता है कि आप रिलेटिव से मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का ही कैश में लेन देन कर सकते हो। लेकिन यही लिमिट दोस्तों जो हो जाती है नॉन रिलेटिव के केस में, यानी कि फ्रेंड्स और जानकार के केस में, वो लिमिट कितनी है, पचास हजार रुपए तक। पचास हजार रुपए तक का आप कैश में गिफ्ट ले सकते हो किसी से भी, अपने फ्रेंड से या कि अपने जानकार से। अब बात करता हूं अगर आप कोई बिजनेसमैन है तो कितना कैश में आप खर्चा दिखा सकते हो। गाइस Income Tax लॉ के हिसाब से यहां पे जो लिमिट रखी गई है वो मात्र दस हजार रुपए तक। इसका मतलब आप कोई खर्चा करते हो, उसकी कैश में पेमेंट कर रहे हो उस खर्चे को लेकर, तो आप सिर्फ दस हजार रुपए तक ही कर सकते हो, उससे ऊपर आप नहीं करोगे। अगर आप ऐसा करते हो तो वो जो खर्चा है आपका डिसअलाउ कर दिया जाएगा। इसका मतलब उसको आपकी income में ऐड कर देंगे और वो आपकी income मानी जाएगी Income Tax लॉ के हिसाब से। ट्रांसपोर्टर के केस में आप कैश दे सकते हो पैंतीस हजार रुपए तक का। अगर आपने कोई लोन की रीपेमेंट करनी है, लोन आपने ले रखा है, तो आप दोस्तों यहाँ पे रीपे कर सकते हो। मैक्सिमम जो उसकी लिमिट है वो कैश में सिर्फ बीस हजार रुपए तक है। साथ ही जो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है कि बैंक में आप कितना कैश विड्रॉ कर सकते हो, डिपॉजिट कर सकते हो, कैश की जो यहाँ पे जो लिमिट है Income Tax लॉ के हिसाब से। गाइस आपको पता होगा कि आप कैश जब भी कोई डिपॉजिट करने जाते हो बैंक के अंदर पचास हजार रुपए के बराबर या उससे ज्यादा का, तो वहां पे आपको पैन नंबर देना पड़ता है। तो ऐसे ही अगर मैं बात करूं सेविंग अकाउंट्स की और करंट अकाउंट की, तो सेविंग अकाउंट की यहाँ पे जो लिमिट रखी गई है कैश को लेकर, यानी कि डिपॉजिट करना और विड्रॉल करना, वो दस लाख रुपए है। एक फाइनेंशियल ईयर में आप जो है मैक्सिमम दस लाख रुपए तक का यहाँ पे कैश डिपॉजिट करें या विड्रॉल करें सेविंग अकाउंट में। करंट अकाउंट की बात करूं तो ये जो लिमिट है वो पचास लाख रुपए रखी गई है। इसका मतलब पचास लाख रुपए तक आप जो है करंट अकाउंट में डिपॉजिट करें और मैक्सिमम विड्रॉल करें पचास लाख रुपए तक ही एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर। ऐसा नहीं है कि आप लिमिट क्रॉस नहीं कर सकते, आप बिल्कुल दस लाख से ज्यादा का भी कैश जमा करा सकते हो अपने सेविंग अकाउंट्स में, करंट अकाउंट में पचास लाख से ज्यादा का करा सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे होता क्या है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बैंक वो सारी ट्रांजैक्शंस के बारे में रिपोर्ट कर देता है Income Tax डिपार्टमेंट को, जिन खातों के अंदर सेविंग अकाउंट में दस लाख से ज्यादा का कैश जमा हुआ है या निकला है, और करंट अकाउंट की बात करूं जिन खातों के अंदर पचास लाख से ज्यादा का कैश जमा हुआ है या निकाला गया है। कैश विड्रॉल करते हो बैंक से तो अभी रिसेंटली सरकार ने उसके ऊपर टीडीएस लगाना चालू कर दिया है। अगर आप बीस लाख से ज्यादा का और एक करोड़ तक के बीच में कैश विड्रॉ करते हो तो यहाँ पे आपको दो परसेंट या पांच परसेंट जिस भी केस में आप आते हो, ये डिपेंड करेगा आपने अपनी आईटीआर भरी है नहीं भरी है, तो उस केस में बैंक आपका यहाँ पे टीडीएस काटेगा दो परसेंट और पांच परसेंट। साथ ही बात करूं अगर आप किसी को डोनेशन दे रहे हैं, दान दे रहे हैं, तो Income Tax ने यहां पे भी लिमिट रखी गई है मात्र दो हजार रुपए। इसका मतलब आप दो हजार रुपए तक का ही किसी को कैश में डोनेशन दे सकते हो।
उससे ज्यादा का नहीं देना। अब इन जनरल बात करता हूं कि एक व्यक्ति से आप कितना कैश ले सकते हैं एक दिन के अंदर। तो यहां पे जो लिमिट रखी गई है Income Tax लॉ में वो रखी गई है 2 लाख रुपए। आपको यह ध्यान रखना है कि ये लिमिट अगर आपकी क्रॉस हो जाती है तो उस केस में 100% पेनल्टी यहां पे देनी पड़ेगी आपको Income Tax डिपार्टमेंट को, जो पर्सन रिसीव कर रहा है। गाइज यहाँ पे देने वाले के ऊपर पेनल्टी नहीं है, लेने वाले पर्सन के ऊपर गवर्नमेंट ने पेनल्टी लगाई है। गाइज मैंने कोशिश करी है कि कैश को लेकर जितने भी लिमिट है हमारी Income Tax में इसमें कवर करने की। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि मैंने कोई पॉइंट मिस करा है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, या आपका कुछ भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर इसका रिप्लाई करेगी। और आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इसलिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले। Thank you.